नमस्कार साथियों, मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। हम बात कर रहे हैं एग्ज़ाम सीरीज़ 2023 की। आपको पता होना चाहिए कि Physics यानी कि भौतिकी मैं पढ़ा रहा हूं, इसके अलावा सारे विषय पर जो है आपको कक्षा 12वीं के बोर्ड परीक्षाओं की पूरी तैयारी आपको Abhipsa के प्लेटफॉर्म से मिल रही है। यदि आपके कोई छोटे भाई बहन हैं जो कि कक्षा 10वीं की परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए भी हमारे चैनल पर सारे कंटेंट अवेलेबल हैं। इसके साथ साथ यदि आप हमारे एप्लीकेशन में आते हैं तो आपको एप्लीकेशन में न सिर्फ हमारे वीडियोस बल्कि एडिशनल कंटेंट जैसे कि short short notes, mind map और करियर गाइडेंस जैसी सुविधाएँ मिलेंगी। तो इसके लिए आपको करना कुछ नहीं है, बस आप प्ले स्टोर में जाकर हमारा ये एप्लीकेशन इंस्टॉल करें और एप्लीकेशन के अंदर आपको एग्जाम सीरीज मिशन 2023 दिखाई देगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और हमारी आज की चर्चा का विषय क्या है। हम लोगों ने इतनी सारी चीज़ें जो है देखी हुई हैं, धारावाही लूप, अनंत। इसके बाद में जो आखिरी बात हम लोगों ने की थी वो थी एम्पियर के एम्पियर के नियम का उपयोग करते हुए दो धारावाही चालकों के बीच के चुंबकीय बल की गणना करना, ये हम लोगों ने देखा। और आज जो है अब हम आगे क्या बात करने वाले हैं, देखिए दो गतिमान आवेश हैं। यदि आवेशों में कोई गति हो रही है तो उनका जो है पहले का वेग यदि हम लोग मानते हैं कि v1 और दूसरे का वेग यदि v2 हो तो इन दोनों आवेशों के मध्य कुछ बल लगेंगे। हम लोगों ने इन बलों की बात पहले भी की हुई है, हम एक बार दोबारा कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है कौन-कौन से बल लगेंगे, पहला बल लगेगा F मैग्नेटिक यानी कि चुंबकीय बल लगेगा। और ये चुंबकीय बल कैसे लग सकता है उसके लिए जो है हम बात कर लेंगे। पहले जो है आप देखिए कि इनके बीच में जो है जो स्थिर विद्युत बल लगेगा वो हो जाएगा one by four pi epsilon naught और ये हो जाएगा क्यू वन क्यू टू बटा आर का वर्ग, जहां हम लोगों ने माना है कि इसमें जो आवेश है वो क्यू वन है और इसमें जो आवेश है वो क्यू टू है। दूसरी बात है इनके बीच में चुंबकीय बल कैसे लगेगा, तो चुंबकीय बल के लिए जो है आप कल्पना करें कि यदि मैं आप लोगों से कहता हूं कि इसका वेग v है और इसमें जो है v1 है और इसमें जो है कुल मिला के जो आवेश है वो Q1 है, तो इस हिसाब से जो है देखेंगे तो हमको यहाँ पर विद्युत, भाई यहाँ पर जो है कुल मिला के क्या मिलेगा हमको, विद्युत धारा। हाँ, तो ये विद्युत धारा के लिए क्या क्या करना पड़ेगा भाई, यहाँ पर हम देखते हैं वेग बराबर दूरी बटा समय।
और दूरी बटा समय करने के बाद में डी बाई टी कर लेते हैं और गुणा क्यू करेंगे तो हमको डी वन और यहाँ पर जो है मिल जाएगा डी वन और करंट I one, इस तरीके से मिल गया। अब यहाँ पर जो गतिमान आवेश है, इस गतिमान आवेश के कारण दूसरा जो आवेश यहाँ पर है उस पर चुंबकीय बल लगेगा, क्योंकि ये भी गतिमान है और इसलिए जो है इन दोनों के बीच का जो <coughs> इनके बीच का जो चुंबकीय बल होगा उसकी गणना हम कैसे करेंगे, उसके लिए जो है हम सूत्र लगाएंगे Q one Q one Q two V one V two बटा आर का वर्ग। ये इन दोनों के बीच का जो है चुंबकीय बल हो जाएगा और यहाँ पर जो है हमको अनुपातिक नियतांक mu naught by four pi मिलेगा। अब यदि हम इनके दोनों के बीच का जो है क्या निकालें, इन दोनों के बीच का जो है अगर हम लोग अनुपात निकालें कि इन दोनों के बीच में बल किस अनुपात में लग रहा है, तो हमको जो जो चीज़ें कटती हैं पहले वो कटाएंगे। <coughs> हम देखते हैं Q1 Q2 और यहाँ से Q1 Q2 cut जाता है। उसी प्रकार से यहाँ पर R का वर्ग और ये वाला R का वर्ग कट जाता है, ये फोर पाई कट जाता है, ये वाला फोर पाई कट जाता है। और अब हमको क्या मिलता है, हमको मिलता है एफ एम बटा एफ ई और ये हो जाता है म्यू नॉट गुणा एप्सिलॉन नॉट और इसका गुणा हम कर लेते हैं वी वन we to के गुणा के बराबर। अब जो है हम लोगों ने जब सारी चीज़ें देख ली हैं तो हमको एक बात और याद है, और वो क्या है, वो ये है कि एक बटा म्यू नॉट गुणा एप्सिलॉन नॉट ये जो है सी के वर्ग के बराबर होता है। इस तरीके से जो है हमको यहाँ पर चुंबकीय बल एफ एम और विद्युत बल एफ ई इन दोनों के बीच का अनुपात जो मिलेगा वो मिलेगा वी का वर्ग बटा सी का वर्ग। यहाँ पर ये सी क्या है, ये है प्रकाश की गति, स्पीड ऑफ लाइट, ठीक है। और जब जो है हम देखते हैं कि जिस समय जो है आ, ये जो दोनों आवेश हैं जो गतिमान हैं एक दिशा में या विपरीत दिशा में, इन दोनों के बीच में जो है जब मतलब इन दोनों की जो है जो गति है यदि वो प्रकाश की गति के बराबर हो जाए तो फिर जो है इन दोनों के बीच में लगने वाला चुंबकीय बल उनके बीच लगने वाले स्थिर विद्युत बल के बराबर हो जाएगा, अन्यथा स्थिर विद्युत बल अधिक होगा, चुंबकीय बल कम होगा। इस बात को हम देखते हैं कि जैसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन चलते हैं तो उनमें जो है क्योंकि उनकी चाल प्रकाश की चाल के बराबर होती है, इसलिए वहाँ पर जो है हमको ये सिमेट्री दिखाई देने लगती है। हम लोगों ने ये बातें समझी और अब जो है हम बात करेंगे चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण की।
चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण के लिए हम कल्पना करेंगे एक धारावाही चालक की। हम लोगों को इसके लिए जो है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालना आ गया है। हम एक धारावाही चालक की जो है बात करते हैं और ये धारावाही चालक का जो है जो ये क्षेत्रफल है, हम मान लेते हैं कि इसका क्षेत्रफल ए है और यहाँ पर कुल मिला के चक्करों की संख्या, जैसे यहाँ पर बहुत सारे चक्कर दिखाई दे रहे हैं, हम मान लेते हैं कि यहाँ पर कुल मिला के चक्करों की संख्या एन है और अब जो है इसमें से जो धारा प्रवाहित हो रही है वो मान लेते हैं आई है। तो यहाँ पर हमको चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण कितना मिलेगा? चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण मिलेगा पी एम बराबर एन आई ए। ये चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण का सूत्र है। अगर हम ये निकालना चाहें कि इसका जो है इकाई क्या होगी, तो एन जो है एक संख्या है, आई जो है क्या है एम्पियर में है जो कि एसआई यूनिट है, और क्षेत्रफल जो है मीटर का वर्ग हो गया। तो इसका जो मात्रक हो जाएगा चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण का, वो हो जाएगा पी एम बराबर ए एम्पियर मीटर का वर्ग। ये बातें हम लोगों ने समझ ली, लेकिन हम इसको समझना क्यों चाहते हैं, तो आइए बढ़ते हैं इसके बाद के तथ्य पर। आप मान के चलिए कि हमारे पास में एक, एक धारावाही लूप है जिसका नाम है ए बी सी डी। यहाँ से हम लोगों ने क्या देखा कि विद्युत धारा जो है वो इस प्रकार से इसके अंदर घुसती है। यहाँ पर हमको विद्युत धारा आई दिखाई दे रही है। अब ये विद्युत धारा आई जब अंदर जा रही है तब आप कल्पना करें कि इस पर लगने वाला बल कैसा कैसा होगा। सबसे पहले हम इस, इस वाले हिस्से की बात करते हैं, मतलब ए सी की बात करते हैं। यहाँ पर विद्युत धारा अंदर जा रही है। <coughs> हम बाएं हाथ का नियम लगाएंगे। बाएं हाथ के नियम के लिए हम लोगों को ये जो तीर दिखाई दे रहे हैं ये चुंबकीय क्षेत्र हैं, ये वाले जो तीर दिख रहे हैं ये चुंबकीय क्षेत्र हैं। हम बाएं हाथ का नियम लगाएंगे तो हमारा जो है जो तर्जनी है वो चुंबकीय क्षेत्र की ओर दिशा में, और उसके बाद में जो हमारा, अ, हमारी जो मध्यमा है ये विद्युत धारा की दिशा में जो है, अ, हमको जो है इंगित करती है। तो इस प्रकार हम देखेंगे तो यहाँ पर हमको अंदर की ओर लगने वाला बल दिखाई दे रहा है। अगर आप ध्यान से देखें तो आपको ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा और ये विद्युत धारा की दिशा और इस प्रकार से यहाँ पर अंदर की ओर लगता हुआ बल दिखाई दे रहा है। इस बल को जो है हम यहाँ पर अंदर की ओर लगता हुआ इंगित कर देते हैं। इसके उलट अब हम यहाँ पर क्या देखते हैं कि जो हमारी जो, अ, भुजा है ए बी, यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा और विद्युत धारा की दिशा एक बराबर है और इसलिए यहाँ पर म-, लंबाई L और B के बीच में जो कोण है वो शून्य डिग्री हो जाता है, साइन थीटा का मान शून्य हो जाता है और यहाँ पर कोई बल हमें दिखाई नहीं देगा। इसके बाद में हम आते हैं BC में, धारा ऐसे जाएगी ऐसे जाएगी फिर इधर वापस आएगी तो हमको धारा बाहर आती हुई दिखाई देती है। यहाँ पर भी हम बाएं हाथ के नियम का उपयोग करेंगे और बाएं हाथ के नियम में आप देखिए फिर से ये हमारी हो गई चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, ये हो गई धारा की दिशा, धारा की दिशा नीचे और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा इस प्रकार से, तो हमको जो है यहाँ पर लगने वाला बल बाहर की ओर आता हुआ दिखाई देगा। इसको जो है हम उसी प्रकार से प्रदर्शित कर देते हैं। ये हो गया आपको बाहर में आता हुआ बल और ये हो गया आपको अंदर जाता हुआ बल। अच्छा, इस बल की जो है अगर गणना करें तो हमको क्या मिलेगा, F बराबर I L B sine theta, ठीक है, I L B sine theta. और यहाँ पर जो है यदि हमारे पास में एन चक्कर होंगे तो N I L B sine theta, और साइन थीटा का मान यहाँ पर एक हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र और धारा की दिशा में 90 अंश का कोण है। अब इस स्थिति में आपको एक और चीज़ें समझ में आती हैं, और वो क्या है कि यहाँ पर दो ऐसे बल लग रहे हैं जो एक अंदर की ओर जा रहा है और दूसरा बाहर की ओर आ रहा है। तो यहाँ पर जो है आपको युग्म बल यानी कि कपल फोर्स दिखाई दे रहे हैं, जो क्या उत्पन्न करते हैं, घूर्णन उत्पन्न करते हैं। मतलब यहाँ पर बल आघूर्ण की कल्पना करना पड़ेगा और बल आघूर्ण का मान निकालना पड़े तो आपको पता है टाउ बराबर, टाउ बराबर फोर्स यानी बल और गुणा लंबवत दूरी, और लंबवत दूरी कहाँ हो जाएगी, तो लंबवत दूरी एक, एक आयताकार लू-, एक आयताकार लूप के लिए यानी कि आयताकार जो है आपको वलय के लिए जो है ये हो जाएगा W, ये लंबवत दूरी, और ये हो जाएगा L। तो यहाँ पर मान निकालते हैं तो ये हो जाएगा टाउ बराबर I D L या I L, I L B sine theta गुणा W। अब यहाँ पर जो है हम और यहाँ एन लगा देते हैं। तो अब यहाँ पर अगर हम ध्यान से देखें तो हमको दिखाई देता है क्या, ये L और ये W, इन दोनों को अगर गुणा कर दिया जाए तो हमको टाउ में दिखाई देता है N I B, N I B A और साइन थीटा। अब देखिए, अब जो है यहाँ पर जैसे I N आई ए, ये एन आई ए क्या है, चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण, तो टाउ हो जाएगा पी एम, पी एम गुणा बी और क्रॉस बी, पी एम गुणा क्रॉस बी, या हम बोल सकते हैं इसको P M B sine theta. थोड़ा मिटा लेते हैं, ये साफ सुथरा हो जाएगा। ये हो जाएगा P M B sine theta. और इस तरीके से हमको यहाँ पर बल आघूर्ण की बात समझ में आ गई। ये जो बल आघूर्ण है जो कि P M B sine theta या फिर यहाँ से हम बोल सकते हैं N I B A sine theta है। यहाँ पर अब हम क्या देखेंगे, आप ध्यान से अगर देखने का प्रयास करें तो आपको समझ में आएगा।
कि ये इस तरीके की कुंडली है और ये इस तरीके की कुंडली होने के बाद में जैसे जैसे धारा इसमें से प्रवाहित होने लगती है, इसमें एक तरफ ऊपर की ओर और दूसरी तरफ नीचे की ओर बल लगने लगता है और इन बलों के कारण इसमें घूर्णन की स्थिति उत्पन्न होती है। इस घूर्णन की स्थिति उत्पन्न होने के कारण ये घूमने लगता है। यदि हम जो है आ, मोटर का सिद्धांत समझें तो हमको सिर्फ यहाँ पर अब कपलिंग जो यहाँ पर लगती है उसके बारे में बात करना पड़ेगा। अच्छा, अगली बात क्या है कि इस सिद्धांत के ऊपर दो चीज़ें जो है कार्य करती हैं। पहला है मोटर। मोटर की संरचना मैं आपको बता दूं और उसके बाद में हम बात करेंगे अगली बात। तो यहाँ पर जो है हमको क्या दिखाई देता है भाई, एक मोटर बनाने के लिए हम क्या करेंगे, एक चुंबक ले लेंगे। यहाँ पर मान लेते हैं उत्तरी ध्रुव और एक दूसरा चुंबक ले लेंगे और यहाँ पर मान लीजिए कि यहाँ पर दक्षिणी ध्रुव दिखाई दे रहा है। इसके बीच में जो है हम यदि एक धारावाही लूप को जो है इस प्रकार से लगा देंगे तो हमको यहाँ पर दिखाई देता है कि चुंबकीय बल रेखाएं वो इस तरीके से हमको दिखाई देंगी और इन चुंबकीय बल रेखाओं के मध्य जो है हमको अब क्या दिखाई दे रहा है कि यदि इसमें से आई धारा प्रवाहित हो तो यहाँ पर लगने वाले कुल चुंबकीय बल का मान कितना हो जाता है। यहाँ पर कुल चुंबकीय बल आघूर्ण टाउ का मान हो जाता है P M P M cross B, या यहाँ पर इसको हम बोल सकते हैं टाउ बराबर एन आई बी ए और साइन थीटा। अब इस बल आघूर्ण के कारण जो है ये घूमने लगता है, लेकिन क्या होगा कि जैसे ही ये आधा चक्कर पूरा करके दूसरी दिशा में पहुंचेगा तब इसमें जो है धारा की दिशा पलट जाएगी और इस पर फिर से जो है दूसरी ओर बल लगने लगेगा। इस प्रॉब्लम को, इस समस्या को दूर करने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर कुछ इस प्रकार के छल्ले लगाए जाते हैं जो आधा चक्कर पूरा होने के बाद में विद्युत धारा की दिशा को पलट दें। इनको हम क्या बोलते हैं, कपलर बोलते हैं, और इसकी सहायता से ये एक मोटर की भांति व्यवहार करने लगता है और लगातार घूमता है। इस चीज़ का उपयोग हम हर प्रकार के मोटर में करते हैं, चाहे वो पंखा हो, चाहे वो आपके कूलर में हो या हर प्रकार से। बस इसको और ज़्यादा एफिशिएंट यानी कि और ज़्यादा कारगर बनाने के लिए हम लोगों ने इसकी संरचना में कुछ बदलाव किए हुए हैं, लेकिन इसका सिद्धांत यही है। अब इसी सिद्धांत के ऊपर आधारित हमारे पास में एक और बात है। यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ देखिए ये है हमारा आ, ये जो हमारा वलय है, इसमें जो है ये आ, एरिया वेक्टर है और यहाँ से जो है हमको P M P M cross B इसके बारे में जो है पता चलता है। यहाँ पर देखिए दोनों के बीच में जो है जो कोण है वो शून्य डिग्री है। यहाँ पर जो है आपको थीटा बराबर शून्य डिग्री और यहाँ पर आपको न्यूनतम बल आघूर्ण अनुभव होगा, जबकि यहाँ पर जो है लगभग 45 अंश का कोण बन रहा है और यहाँ पर आपको थीटा का मान 90 अंश के आसपास में 90 अंश मिल रहा है, जहाँ पर अधिकतम बल का अनुभव किया जाएगा। इस प्रकार से यह लगातार घूमते जाता है। आपको इसमें और डिटेल वीडियो देखना है तो आप हमारे चैनल में मतलब हमारे जो है एप्लीकेशन में जब आके ये वीडियो देखेंगे तो आपको एनिमेशन के साथ में यहाँ सारी चीज़ें समझाई गई हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे और अब हम बात करने वाले हैं चल कुंडलीय धारा मापी के बारे में। चल कुंडलीय धारा मापी भी बिल्कुल वैसे ही सिद्धांत पर कार्य करता है जिस सिद्धांत पर हम लोगों ने अभी मोटर देखा। अब जो है हम इस सिद्धांत की चर्चा बहुत डिटेल से करेंगे, लेकिन अगले वीडियो में। और अगले वीडियो में एक और महत्वपूर्ण बात हमारे सामने आएगी कि किस प्रकार से हम इसका उपयोग जो है धारा नापने में करते हैं और किस प्रकार से इससे धारा और विद्युत विभव दोनों का नापा मापन किया जाता है। शंट का सिद्धांत एक महत्वपूर्ण विषय है, इस पर चर्चा करना जरूरी है, तो आप अपना अगला वीडियो जरूर देखें। और अगर आप बेल आइकन प्रेस करके सब्सक्राइब बटन दबा देंगे तो आपको अगले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।